गुड इनिंग फ्रेंट्स मैं हूं धर्मिंदर आप देखरे हैं ओनलाइन फ्री स्टडी यूट्यूब चैनल फ्रेंट्स बहुती important information आ रही है RRB के तरफ से जो आज RRB group D का exam हुआ है और जो कल exam होने वाला है उसमें एक बहुती important information आ रही है फ्रेंट्स कुछ सहर हैं जहां पर तितली नाम का एक तूफान आया हुआ है उसके बज़े से exams को cancel करने की बात हो रही है फ्रेंट्स जो अभी देखिए जो RRB मंत्री उन्होंने tweet करकर भी बताया है कि हाँ यहाँ आपर दिक्कत आईए और ये वीडियो important क्यों है क्योंकि कई लोगों का exam आज था और कल भी होगा तो फ्रेंट्स वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि वीडियो बताने वाला हूँ कहां कहां exams रद होने की chances हैं और कहां chances नहीं है actual में रद होने वाले हैं कल आपको या आज आपको message आ गया होगा जिसका exam होगा और नहीं भी जिसका exam था जो कल आपको उसका message मिल जाएगा ठीक है देखते हैं पूरी information को start करने से वीडियो को पहले देखिए बता दू अगर देखें आप अगर हमारे channel पर जाएंगे online free study पर आपको बहुत सारी चीज़े मिलेंगी आपको group d का analysis मिलेगा बहुत सारी ऐसी वीडियो मिलेंगी जो government related है friends सारी की सारी वीडियो है सारी जो वीडियो सब important है और उनकी वीडियो की PDF आपको available होती है जितनी वीडियो बनाता हूं उनकी PDF रहती है informative वीडियो की जो नोडिफिकेशन की वीडियो में तो उनकी नहीं रहती है बाकाइदा लेकि जो material है असकी वीडियो की PDF आपको मिल जाएगी वो का मिलेगी इस वीडियो की description में जाएगा वहाँ पर आपको telegram की link मिलेगी उसको join करकर आप PDF download कर सकते हैं बहुत ही simple तरीक से friends मैं देखी आपको official बताऊंगा और जो मैंने एक जगह से जो पूरी detail निका लिए बो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है पहले देखिए हम देख लेते हैं हमारे और से क्या है ठीक है तो देखिए पहले देखिए यहां पर देखेगा अराद हमी गुरुब डीद्व है रटारा तितली तूफान के कारण 11 और 12 अक्टूबर को होने वाली परिक्षा रद किये जाने किस किस सहर में रद होगी मतलब बहुत सारे सहर है कुछ सहर है ऐसे हैं जहां पर यह परिक्षा जोगी रद हो जाई ही कब 11 और 12 जो हुई है ब्रेलेवोर्ट भरती ब्रेलेवोर्ट भुवनेशन में चक्रवाती तूफान तितली क्या नाम है तितली की वज़े से 11 और 12 टूर की रेलवे गुरूप डी की जो परिक्षा है वो रद्ध हो गई है ठीक है फ्रेंट्स ये किलियर कर दिया गया है कि रद्ध हो गई है मैं आ संबलबूर्बूर्थ खरदा और भ्रंबूर्बबुर्ध ठीक है एक बार दुवारा से सुन लीजिए देखिए भुमनेश्वर कटाग धेंग नाल करके है संबलबूर्थ है खरदा है भ्रंपुर्थ सब आयटकी आय Bab has moved for के चेर्मेन ने बताया है कि नई तिती जो आएगी अब जो न्यू डेट आएगी और जगह जगह की जानकारी अब्यारतियों को उनके रेजिस्टर मोवाइल नंबर पर और इमेल पर मिल जाएगी इंपॉर्टन इंफॉर्मेशन है यह जिसका भी एक्जाम है या आपके रिटेव का एक्जाम है तो यह वीडियो को शेयर कीजिए का जितना से जितना हो सके ठीक है अब देखते हैं आफिशल हम तो फैंट्स यह रही ऑफिशल न्यूज देखे मैं बता दूँ पहली मैं किसी भी किसी भी जो न्यूस्पेपर है या किसी की भी उसका प्रमोशन नहीं कर रहा हूं फ्रेंड्स ठीक है यहां पर सिर्प हम इंफॉमेशन देख रहे हैं आरार भी ग्रूप डी बताया है तितली तुफान के कारण 11 और 12 अक्टूबर की परिक्षा रद्द हो गई है और कि इसके सहर में हुई है यह भी उन्होंने बताया है ठीक है किसके सहर में हुई है देखिए । यहां पर लिखा कॉंप्ईटर विसटेट्स था तो भूवनेश्वर कटक टेंक टेंक नाल्ट एकनाग संबलपूर खृदा और ब्रहंपुत में आयत होने वाली थी अरार भी ब नोटिफिकेशन मिल जाएगा यह पूरी न्यूस थी आई तिंग यह पूरी न्यूस आपको समझ में आई होगी और फ्रेंड्स देखिए यह बात अच्छी तो नहीं है मैं यह नहीं बोलूगा अच्छी नहीं है लेकिन इनफोर्मेशन अच्छी है तो आप मुझे बताईएगा कमेंट कीजेगा और अगर आप स्टडी रेंडर को भी वीडियो चाहते हैं या कोई ऐसा टॉपिक चाहते तो भी यह कमेंट करके दिएगा वीडियो अगर अच्छी लगी इनफोर्मेशन अच्छी लगी है और सबसे पहले इनफोर्मेशन मिली है तो जलूल लाइक कीजेगा और शेर कीजेगा शेर करना ना भूलिएगा फ्रेंड के साथ में बताईएगा जिसका 11 और 12 हो सकता है उनको 11 और 12 तरिक को सेम सहर में एक्जाम हो फ्रेंड लाइक शेर कर दीजेगा इस वीडियो के नीचे एक सब प्रेंड्स आपके एक्जाम के लिए